नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने यूट्यूब चैनल math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो SSC CGL 2022 के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जैसा कि आपको पता है कि आंसर की आपकी आ चुकी है, तो आंसर की आने के बाद टोटल जो आपकी 40 शिफ्ट हुई है उनमें कितने रॉन्ग क्वेश्चंस हैं। मैथ्स के तो क्वेश्चन मैंने आपको डिस्कस करा दिए थे, उम्मीद है कि आपने उस वीडियो को देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि टोटल 40 शिफ्ट में कितने रॉन्ग क्वेश्चन है, मैथ्स के कितने रॉन्ग क्वेश्चन है, रीजनिंग के कितने हैं, जीएस के कितने हैं, इंग्लिश के कितने हैं, और इस बार बहुत ज़्यादा रॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिले हैं। उसके अलावा यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस कंडीशन में सभी को मार्क्स मिलेंगे, चाहे आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया हो या ना किया हो, और उसके अलावा किस कंडीशन में केवल उन्हीं बच्चों को मार्क्स मिलेंगे जिन्होंने राइट आंसर दिया है। तो इन दोनों के बीच में ढेर सारे स्टूडेंट को डाउट आ रहा है, तो इस डाउट को भी यहाँ पे क्लियर करेंगे। उसके अलावा आप ये भी देख सकते हो कि किस शिफ्ट में कितने क्वेश्चंस गलत हैं, उसके हिसाब से आप देख पाओगे कि कितना मार्क्स आपका घटेगा या इंक्रीज होगा, ठीक है। उसके अलावा एवरेज जो मार्क्स हैं, जैसा कि मैंने क्यू मैथ्स का सर्वे आपको दिखाया था जिसमें average score 125 से 30 के आसपास बन रहा था, तो वो इस बार और ज़्यादा घटेगा। अभी मैं उसका रीज़न आपको बताऊंगा। तो उसके बेसिस पे tier-1 की एक्सपेक्टेड cutoff कितनी क्या रहने वाली है, कितने नंबर होने पर आप tier-1 क्वालिफाई हो जाओगे, यानी कि आप सेफ हो, आप मेंस की प्रिपरेशन करो, वो सारा गाइडेंस यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो बस करना क्या है, इस वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है क्योंकि डिटेल में सारी चीज़ों को यहाँ पे हम लोग एनालिसिस करेंगे, लेकिन इतना मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप इस चीज़ के लिए मतलब आपका रास्ता, आपका जो माइंडसेट है वो क्लियर हो जाएगा कि आपको tier-2 की प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले उन सभी एस्पिरेंट के लिए एक अपडेट है जो CHSL 2022 एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं। जैसा कि आपको पता है कि नोटिफिकेशन आपका आ चुका है, सीजीएल का एग्जाम हो चुका है, तो अगर आपका सीजीएल में बेहतर स्कोर नहीं है तो आप CHSL exam की प्रिपरेशन कर सकते हैं, सेम टू सेम वही सिलेबस है, और इसके लिए आप PW का बैच जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। वन ऑफ द बेस्ट इनका कोर्स है, निश्चय बैच है जो कि ये 2022 CHSL के लिए लेके आए हैं, जिसका प्राइस केवल और केवल 699 रुपीज़ है। सारे बेस्ट टीचर यहाँ पे आपको पढ़ाएंगे इंडिविजुअल सब्जेक्ट को। उसके अलावा यहाँ पे मॉक टेस्ट आपको फ्री मिलेगा, उसके अलावा नोट्स, सारा कुछ आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा। तो अगर आपको इस कोर्स को ज्वाइन करना है तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब करते हैं अपने मुद्दे की बात। तो आपको मैं पहले दिखा देता हूं कि टोटल कितने क्वेश्चंस गलत हैं हर एक शिफ्ट में, ठीक है।
मतलब सेक्शन वाइज कितने गलत हैं। अगर जीएस की बात करें तो तीन क्वेश्चन आपके गलत हैं। तो उसके अलावा क्वांट की अगर बात करें, मैथ्स की बात करें तो 11 से 12 क्वेश्चन गलत हैं। 11 से 12 इसलिए लिखा क्योंकि कुछ क्वेश्चन में डाउट है, ठीक है। इंग्लिश की बात करें तो तीन से चार क्वेश्चन आपके गलत है। रीजनिंग की बात करें तो 16 से 17 क्वेश्चन आपके गलत है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे इतने क्वेश्चंस गलत हैं आपके। अब बात कर लेते हैं कि किस क्वेश्चन पे सभी को मार्क्स मिलेगा और किस पे केवल उसी को मार्क्स मिलेगा जिसने अटेम्प्ट किया होगा। देखिए, अगर क्वेश्चंस आपका गलत पूछा जाता है, इस डाउट को आप क्लियर कर लीजिए। अगर आपका क्वेश्चंस गलत पूछा जाता है, अगर एसएससी क्वेश्चन आपसे गलत पूछती है तो उसके मार्क्स सभी को मिलते हैं, चाहे आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया हो या ना किया हो, पहली बात ये। उसके अलावा अगर क्वेश्चन सही है, उसके ऑप्शंस जो हैं वो गलत दिए हुए हैं, ठीक है, उन्हीं में से सारे ऑप्शन दिए, उन्हीं में से गलत ऑप्शन दिया हुआ है, सही ऑप्शन भी दिया है वहाँ पे, तो जिसने उस राइट ऑप्शन को क्लिक किया होगा सिर्फ उसी को मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज किसी को मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो ये डाउट आपका क्लियर हो जाना चाहिए। यानी कि नंबर कब सभी को मिलेंगे? जब क्वेश्चन गलत होगा। जब क्वेश्चन गलत है तो सभी को उसके मार्क्स मिलेंगे, या ऑप्शन मैच नहीं कर रहे, कोई भी चारों जो ऑप्शन है वो कोई भी सही ऑप्शन वहाँ पे नहीं दिया हुआ है, जैसे क्वेश्चन भी गलत है या क्वेश्चंस के चारों ऑप्शन ही गलत हैं, कोई ऑप्शन मैच ही नहीं कर रहा, उस कंडीशन में सभी को मार्क्स मिलेंगे। अगर ऑप्शन वहाँ पे है, क्वेश्चन सही है, तो सिर्फ उसको मार्क्स मिलेंगे जिसने सही क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा। तो ये आपका डाउट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ढेर सारे क्वेश्चन ऐसे हैं यहाँ पे, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो बिल्कुल गलत हैं उनकी संख्या बहुत कम है। बाकी ढेर सारे क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे हैं जिनमें ऑप्शंस जो है वो गलत एसएससी ने दिया है, वो जब आप उस पर ऑब्जेक्शन लगाएँगे तो सही ऑप्शन आपका दे दिया जाएगा, तो उनको ही मार्क्स मिलेंगे जिन्होंने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि जो रॉ स्कोर है वो बहुत ज़्यादा घटेगा, क्योंकि गलत जिनका अभी सही हो रहा है तो उनके मार्क्स घट जाएँगे, और शिफ्ट वाइज भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो जाहिर सी बात है जो average score मैंने बताया वो भी घटेगा आपका, तो कहीं ना कहीं कितने नंबर पे सेफ होगे उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो आप लोग देख पा रहे होंगे, अगर जीएस की बात करें तो आप लोग देख पा रहे होंगे एक दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आपका गलत है, ठीक है। The foremost right among rights to freedom is, तो ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपका गलत है। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे पाँच दिसंबर की थर्ड शिफ्ट में एक ये जीएस का क्वेश्चन गलत है। मैथ्स के तो मैंने आपको करा दिए थे। आठ दिसंबर की फोर्थ शिफ्ट में ये आपका जीएस का क्वेश्चन गलत है। अगर हम इंग्लिश की बात करें तो सेकेंड, सेकेंड शिफ्ट दिसंबर जो दो, दो दिसंबर है उसकी जो फर्स्ट शिफ्ट है उसका ये क्वेश्चन इंग्लिश का गलत है। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे दो दिसंबर की फोर्थ शिफ्ट का ये क्वेश्चन ये गलत है आपका, ये क्वेश्चन जो है, हाँ यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कंट्राडिक्ट है, यहाँ पे इन्होंने पूछा है प्रिसाइज, प्रिसाइज का मतलब होता है सटीक, प्रिसाइज का मतलब होता है सटीक, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से गलत नहीं है, इसका सही आंसर रफ जो है ये सही है, एसएससी ने भी रफ दिया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सही है फिलहाल, इस पे डाउट नहीं है।
उसके बाद अगर हम बात करें तो 8 दिसंबर की शिफ्ट तीन जो है उसमें ये क्वेश्चन गलत है, यहाँ पे इन्होंने फर्स्ट वाला दिया है लेकिन इसका सेकंड वाला ऑप्शन सही है। तो यहाँ पे मार्क्स सभी को नहीं मिलेंगे, जिसने सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक किया होगा उसको मार्क्स मिलेंगे। तो देख पा रहे होंगे आप कि ज़्यादातर बच्चों के मार्क्स घटेंगे अगर वो अभी सही आ रहे हैं उनके मार्क्स, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें एक दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट, तो ये देखो आप क्वेश्चन जो है वो सही है लेकिन इसके ऑप्शन कोई भी मैच नहीं कर रहा, तो इसके मार्क्स सभी को मिलेंगे। अगर ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है तो सभी को मार्क्स मिलेंगे, या क्वेश्चंस गलत है बिल्कुल तो सभी को मार्क्स मिलेंगे। तो ये मैथ्स का क्वेश्चन है, मैंने आपको सॉल्व कराया, इसका अठारह अनुपात शायद कुछ आ रहा है आंसर, सत्रह अनुपात अठारह, इस तरीके से कुछ आपका आंसर आ रहा है। एक सौ पाँच नहीं, एक सौ पचासी और एक सौ अस्सी आता है। तो हाँ, इसका जो सही आंसर आ रहा है वो सैंतीस अनुपात छत्तीस आ रहा है। तो इसके मार्क्स सभी को मिलेंगे क्योंकि ऑप्शन आपका मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें, आप लोग देख पा रहे होंगे एक दिसंबर की सेकेंड शिफ्ट जो है उसमें ये क्वेश्चन आपका गलत है। गलत क्या है, इसके मार्क्स नहीं मिलेंगे सभी को क्योंकि ऑप्शन अवेलेबल है, छब्बीस अवेलेबल है, इसका छब्बीस आंसर करेक्ट आएगा। एसएससी ने अभी तेरह लिया है, तो जो बच्चे भी खुश हो रहे हैं तेरह पे तो उनके मार्क्स कटेंगे, आप लोग देख पा रहे होंगे। ये ऑब्जेक्शंस एसएससी जानबूझ के गलत कर लगाती है क्वेश्चन। आप देख पा रहे होंगे दो दिसंबर की थर्ड शिफ्ट जो है इसमें ये क्वेश्चन आपका गलत है, ठीक है। यहाँ पे इसके शायद मार्क्स सभी को मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसकी जो साइड है वो चौबीस दी हुई है और इसका पूछा गया है what will be the radius of in circle, यानी कि अंतः केंद्र की त्रिज्या क्या होगी। तो अंतः केंद्र की त्रिज्या होती है A upon two root three, तो कितना हो जाएगा चौबीस बटे दो रूट तीन यानी कि बारह बटे रूट तीन। तो रूट तीन से अगर हम ऊपर नीचे गुणा कर दें तो यहाँ पे तिछक बारह, चार रूट तीन आएगा। चार रूट तीन को अगर हम सॉल्व करें तो one point seven three two ये आएगा, ठीक है। तो इसको अगर मल्टीप्लाई करें तो पाँच से ऊपर पाँच है, इससे ऊपर आपका आंसर आना चाहिए। तो कोई भी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, इस वजह से इसके मार्क्स सभी को मिलेंगे, ठीक है। अगला देख लो आप, दो दिसंबर की शिफ्ट चार, इसमें जो है आंसर सौ डिग्री जो है वो करेक्ट है, जबकि एसएससी ने एक सौ चालीस लिया है, तो जिसका सौ है बिल्कुल सही है, तो सभी को मार्क्स नहीं मिलेंगे, जिसने करेक्ट किया है उसी को मार्क्स मिलेंगे। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे ये मतलब डाटा इसका गलत है, ये क्वेश्चन जो है वो वेट वाला क्वेश्चन पूछा गया, लेकिन उन्होंने ऑप्शन जो दिया है वो इसके हिसाब से दिया है कि अगर बारह-बारह परसेंट की वृद्धि की जाए, जबकि ये तराजू वाला क्वेश्चन है। जब हम वेट नापते हैं बारह परसेंट कम तौलते हैं और बारह परसेंट मतलब का फायदा होता है, तो इस तरीके का क्वेश्चन है। तो इस तरीके से फंडामेंटली रॉन्ग क्वेश्चन है, इसका भी मार्क्स में भी सभी को मिले, ठीक है। ये एसएससी से सही भी मान सकती है, एक बार एसएससी ने इस क्वेश्चन को पूछा भी है। आप लोग देख पा रहे होंगे छह दिसंबर की फोर जो शिफ्ट है, ये फंडामेंटली क्वेश्चन गलत है, लेकिन इसका आंसर अगर आप निकालो तो सही आ रहा है, तो ये मे भी सही हो सकता है, गलत भी हो सकता है। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें यह हो सकता है कि जैसे कि अगर यहाँ पे तो ऑप्शन ही मैच नहीं कर रहे हैं, शायद ऑप्शन ही मैच नहीं कर रहा है तो आपका नहीं, दो ऑप्शन होंगे यहाँ पे, तो इसके सभी को मार्क्स मिलेंगे, इसका सभी को मार्क्स मिलेगा। मैंने क्वेश्चन आपको सॉल्व कराया था। उसके अलावा आप लोग ये देख पा रहे होंगे एक हालो स्फीयर है has an outer radius of, ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे 9 दिसंबर की फोर्थ शिफ्ट, यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिए हैं, तो यहाँ पे ये हो सकता है या तो सभी को इसके मार्क्स मिले, या हो सकता है कि जो दो ऑप्शन है, एक ए बराबर बी बराबर सी, ये भी सही है, या उसके अलावा आपका A plus B plus C बराबर जीरो, ये तीसरा वाला, तो या ये हो सकता है जिन्होंने बी मारा है उनका भी सही हो, सी जिन्होंने मारा है उसका भी सही हो, या ये भी हो सकता है कि इसको रॉन्ग ले लिया जाए और सभी को मार्क्स मिले, तो ऐसी भी कंडीशन आपकी बन सकती है। आप लोग देख पा रहे होंगे 1 दिसंबर की सेकेंड शिफ्ट, इसमें भी ये आपके रीजनिंग के क्वेश्चन है, ये गलत है क्वेश्चन। उसके अलावा फर्स्ट दिसंबर की सेकेंड शिफ्ट जो है इसमें एक क्वेश्चन है आपका, ये गलत है। उसके अलावा 1 दिसंबर की थर्ड शिफ्ट, इसमें एक क्वेश्चन गलत है, यानी कि 1 दिसंबर की सभी शिफ्ट में एक एक क्वेश्चन गलत है। चौथी शिफ्ट में भी ये क्वेश्चन गलत है। उसके अलावा आप लोग देख पा रहे होंगे 2 दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट जो है इसमें भी क्वेश्चन आपका गलत है। उसके अलावा 2 दिसंबर की सेकेंड शिफ्ट, इसमें भी क्वेश्चन गलत है। 2 दिसंबर की थर्ड शिफ्ट, 2 दिसंबर में भी सभी क्वेश्चन गलत हैं हर एक शिफ्ट में। दो दिसंबर, 3 दिसंबर की फोर्थ शिफ्ट, इसमें क्वेश्चन गलत है। 3 दिसंबर की शिफ्ट 4, इसमें क्वेश्चन गलत है, मतलब ऑप्शन गलत चूज किया, ये करेक्शन हो जाएगा जब आप ऑब्जेक्शन डालोगे। 2 दिसंबर की फोर्थ शिफ्ट, इसमें ये क्वेश्चन गलत है। उसके अलावा मतलब ऑप्शन गलत है। और फिफ्थ दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट, ये आपका गलत है। 6 दिसंबर की शिफ्ट 1, इसमें ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है, मतलब इसका सही मतलब गलत लिया है एसएससी ने, तो ऑप्शन सही है, तो इसके मार्क्स जो हैं वो सभी को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि आप लोग देख पा रहे होंगे बहुत ज़्यादा मात्रा में क्वेश्चंस जो हैं वो गलत हैं। तो गलत का इन द सेंस मतलब जो रॉन्ग क्वेश्चन है या जिनके ऑप्शन मैच नहीं कर रहे हैं उनकी जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन मतलब ऑप्शन गलत एसएससी ने चूज कर लिया है, सही ऑप्शन वहाँ पे एग्जिस्ट करता है, तो जब आप ऑब्जेक्शन लगाएंगे तो आपका वो करेक्शन हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि ढेर सारे जो मार्क्स हैं स्टूडेंट के वो घटेंगे, क्योंकि नंबर तो आपको उसी के मिलेंगे अगर क्वेश्चन आपका रॉन्ग होगा या ऑप्शन सारे गलत दिए हैं। तो आप लोगों को जो मैंने क्यूमैस का सर्वे दिखाया था, इसका जो कंप्लीट श्रेय है वो क्यूमैस को मैं देना चाहता हूँ। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि अगर हम सारी जितनी भी शिफ्ट में एग्जाम हुआ है तो फर्स्ट शिफ्ट का अगर देखें तो मिनिमम स्कोर 116.46 है। यहाँ पे सेकंड शिफ्ट अगर देखो आप तो मिनिमम जो स्कोर है वो आप लोग देख पा रहे होंगे 119.52 है। थर्ड शिफ्ट अगर आप देखो तो मिनिमम जो स्कोर है वो 116.86 है। अगर फोर्थ शिफ्ट की बात करें तो मिनिमम जो स्कोर है यहाँ पे वो आप लोग देख पा रहे हो 118.62 है। जो मिनिमम मार्क्स हैं वो 116.46 हैं और जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो 133.40 हैं। तो 17 नंबर का डिफरेंस है हार्ड शिफ्ट और इजी शिफ्ट में। तो अगर average score की बात करें तो 125 या 130 के आसपास जो भी बनना होगा वो अब और डाउन होगा, यानी कि वो 120 के आसपास आपका बने मे बी। तो आप खुद सोच सकते हो कि चालीस हज़ार वैकेंसी है आपकी और 4 लाख बच्चे क्वालिफाई ही होंगे। और 2021 की अगर हम बात करें तो 2021 में 1 लाख प्लस बच्चा क्वालिफाई हुआ था और 130 कट ऑफ आपकी गई थी नॉर्मलाइज्ड होने के बाद। तो आप खुद सोचो कि 3 लाख बच्चे और यहाँ पे एंटर करने हैं तो कट ऑफ आपकी 20 नंबर तो डिक्रीज होगी, यानी कि जो नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है वो 110 के आसपास जाएगी। तो कहने का मेरा मतलब यही है कि अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं और आपके 100 या उससे ऊपर राय स्कोर बनना है तो आप tier-2 की प्रिपरेशन करो। अगर आप, मैं उसी बात पे अडिग हूँ अब भी, ओबीसी ईडब्ल्यूएस से हैं तो 95 प्लस अगर आपके मार्क्स बनने हैं और आप जो है 95 प्लस आपका राय स्कोर है तो आप तैयारी करो। अगर आप एससी एसटी से हो तो 90 या उससे कम है या उससे ऊपर स्कोर है, राय स्कोर, राय स्कोर की बात कर रहा हूँ, तो आप प्रिपरेशन करो। अदर कैटेगरी वाले जो हैं वो और भी कम स्कोर पे सेफ रहेंगे आपके, ठीक है। तो इतने मार्क्स अगर आपके हैं तो आप बिल्कुल tier-2 की प्रिपरेशन करिए, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका 100 राय स्कोर बनना है तो ये मान के चलिए 110, 115 इसके आसपास आपका रहेगा। नॉर्मलाइजेशन में ये भी हो सकता है कि मैक्सिमम 17 नंबर का डिफरेंस है तो 17, 18 इस तरीके से या 20 तक मार्क्स इंक्रीज हो सकते हैं। जितनी ज़्यादा हार्ड शिफ्ट होगी उतना उसको फ़ायदा मिलेगा और जो इजी शिफ्ट होगी उसको थोड़ा सा नुकसान होता है। जैसे कि अगर हम बात करें कि कितने जो इजी शिफ्ट है उसमें कितने मार्क्स बढ़ेंगे तो वो डिपेंड करेगा। जैसे कि 128 जहाँ पे बनना है average score तो 133 पर लाने के लिए आप देखो 5 से 6 नंबर यहाँ पे आपके बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से नॉर्मलाइजेशन होगा, वो मैंने आपको पहले बता दिया। तो अगर एक्सपेक्टेड कट आपकी बात करें तो एक मोटा मोटी आइडिया मैं आपको दे रहा हूँ कि अगर राय स्कोर 100 या उससे ऊपर बनना है तो tier-2 की प्रिपरेशन करिए, क्योंकि tier-2 ही यहाँ पे मेन फैक्टर है। जो आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करोगे, जो आपको जॉब मिलेगी वो tier-2 के बेसिस पे मिलेगी। टोटल 390 में इस तरीके से प्लान बनाइए कि बेहतर से बेहतर स्कोर कर सकें। उसके अलावा अगला जो वीडियो आएगा उसमें मैं आपको यही बताऊंगा कि tier-2 की आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, कितना safe score tier-2 के लिए रह सकता है। तो इस वीडियो को बनाने का पर्पस सिर्फ और सिर्फ इतना है कि ताकि कंप्लीट एनालिसिस मैं आपको बता सकूं और ये बता सकूं कि किन बच्चों को tier-2 की प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं या ओबीसी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं, तो मैंने आपको बता दिया कि कितने नंबर बनने पर आप tier-2 की प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के थ्रू बहुत कुछ आपके डाउट क्लियर हो पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है ताकि एक राइट कंटेंट ज़्यादातर बच्चों तक पहुंचे। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।